सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे से Giri Tutorials के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज यहाँ पे थोड़ी सी चीजें वो आपको अलग दिख रही होंगी, यहाँ पे मैं नहीं दिख रहा हूँ, बस आपको जो शीट्स है वो दिख रहे होंगे। रीजन है उसके पीछे ये कि भैया हम रिकॉर्ड करने चले थे और जहाँ पे लाइट जो थी चली गई और आपका जो पैनल है वो इन्वर्टर पे सपोर्ट नहीं करेगा, इस वजह से आज हमें क्या ऐसे क्या रिकॉर्ड करना था, क्योंकि ये वीडियो जो है हमको आप तक क्या पहुंचानी थी। और आज मैं अगर मैं बात करूँ तो क्वेश्चन बैंक का आज मैं सेक्शन 1 क्या सॉल्व आपको क्या लाइव सॉल्व करके बताऊंगा, क्या क्या चीजें रहेंगी, कैसे करना है, जो क्वेश्चंस मैंने करा है क्या एग्जाम में सच में क्वेश्चन बैंक में वो चीजें है कि नहीं है, ये सारी चीजें आज हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे सॉल्व क्या करेंगे। और अगर चाहते हो आप कि मैं आगे भी आपके लिए ऐसे सेशंस लेकर आऊँ, ऐसी चीजें मैं यहाँ पे बताऊँ, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर देना दोस्तों। चलो सेशन को बिगिन करते हैं भैया। ये देखो ये 10वीं वालों का है और इसको बहुत आराम से हम लोग क्या चीजें करेंगे। तो क्वेश्चन बैंक फॉर एसएससी, ठीक है, ये जो अगर पीडीएफ चाहिए तो भैया ये आपको आपके कहाँ पे मिलेगा, प्रदीप गिरी अकेडमी के ऐप पे मिल जाएगी, ठीक है। So let's begin. अब एक एक करके हम लोग यहाँ पे क्या चीजें क्या करेंगे, आपका क्या सॉल्व करना क्या शुरू करेंगे। तो मेरे ख्याल से आप सभी अब क्या हो गए होंगे, रेडी हो गए होंगे। तो रेडी हो तो फटाफट चलो स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया हमें, सबसे पहला क्वेश्चन दिया है कि भैया write two compound words. Already उस दिन मैंने लाइव सेशन लिया था, कितने लोग लाइव सेशन में थे मुझे बताना। मैंने बोला था कि एग्जाम में आपको क्या आएगा, आपको सीधा सीधा लिखने के लिए आएगा कि आपको कंपाउंड वर्ड्स लिखने हैं, ठीक है। तो दो कंपाउंड वर्ड्स कौन सा भी याद कर लेना मैंने बताया था, और मेरे ख्याल से आप लोग ने लर्न किया होगा। तो पहला जो मैंने लर्न करके रखा था वो एक मूनलाइट है, ये तो बहुत फेमस है भाई हमारा। ये मून है, मून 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 और लाइट है लाइट। तो थोड़ा सा हैंड राइटिंग बहुत दिन बाद इस पे लिख रहा हूँ तो थोड़ा सा इधर उधर होएगा तो संभाल लेना, समझ में आ गया। तो मूनलाइट और सनलाइट मैंने लिख दिया, ठीक है। अब दूसरा क्या, पंक्चुएट the following sentence. अब आपको सेंटेंस दिया है बट पंक्चुएशन है क्या, पंक्चुएशन नहीं है, and now you are required to punctuate the sentence. अब आपको पंक्चुएशन देना है, सही बात है। अब सबसे पहली चीज क्या बोला, I am so sorry doctor Einstein she said, ये दिया हुआ है। अब ये डायलॉग है, I am so sorry क्या एक डायलॉग है। तो सबसे पहली चीज, जब कभी भी कोई भी पर्सन का डायलॉग जो बोला रहता है उसको हम लोग क्या करते हैं, आपके कॉमा आपके डबल इन्वर्टर में डाल देते हैं, सही बात है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब आई सबसे पहले तो आई को हम लोग बड़ा कर देंगे, ठीक है। एम नहीं लिखा है तो एपोस्ट्रोफी एम आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अब अगर हम बात करें तो सो एज it is चला जाएगा, इसमें कुछ चेंज नहीं। तो सॉरी सॉरी सॉरी। अब डॉक्टर का जो डी है वो क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, थोड़ा सा जगह छोड़ देंगे, बहुत चिपक चिपक के भाई डॉक्टर, ठीक है। फिर आइंस्टाइन को हम लोग क्या कर देंगे, कैपिटल में लिख देंगे ई का, आइंस्टाइन का ई सिर्फ, ठीक है, ये लिख दिया। और डायलॉग खत्म हुआ, कॉमा डालेंगे और यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, she said क्या लिख देंगे, और यहाँ पे हम क्या दे देंगे, फुल स्टॉप क्या दे देंगे। हो गया हमारा आंसर ये वाला भी। अब दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है हमारा, 10 करोड़ रुपए के लिए, Filling the blanks using the appropriate form of verb from the bracket. अब यहाँ पे क्या करना है, अब भैया ये अंडरस्टूड दिया और ये अंडरस्टैंड दिया, अब इसमें से जो भी सही होगा वो हमें यहाँ पे क्या लिखना रहेगा। अब कैसे करें, देखो did not दिया है, सही बात है, डिड यहाँ पे ऑलरेडी आ चुका है, तो अंडरस्टूड की अगर मैं बात करूँ तो V2 यानी पास्ट टेंस में दिया है, अंडरस्टैंड की बात करूँ तो ये V1 में दिया है, सही बात है। अब did not है मतलब पास्ट का भूत यहाँ पे प्रेजेंट है, जब कभी भी पास्ट का भूत होगा तो दूसरा कौन सा आएगा वर्ब, हमेशा प्रेजेंट में आएगा। अगर फॉर एग्जाम्पल अगर पास्ट का भूत नहीं होता यानी did not नहीं होता तो हम लोग अंडरस्टूड क्या लिख सकते थे, बट यहाँ पे पास्ट का भूत है तो हम लोग अंडरस्टूड लिखेंगे नहीं, अंडरस्टूड हमारा गलत हो जाएगा, हम क्या लिखेंगे, अंडरस्टैंड लिख देंगे। I hope so clear हो गया होगा। नेक्स्ट क्या दिया है, pick out the infinitive from the sentence, from the following sentence. अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इसको क्या सॉल्व करेंगे दोस्तों। तो चलो अब एक एक करके हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे इसको क्या सॉल्व क्या करते हैं। अब सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूं तो हमें दिया क्या है, pick out the infinitive from the sentence. अब इन्फिनेटिव हमें क्या सेंटेंस में से निकालने के लिए क्या बोला है, अब चलो इन्फिनेटिव हम लोग निकालते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है, every child is free to grow. अब मैंने क्या बोला था, जब कभी भी इन्फिनेटिव बोले तो टू ढूंढो और टू का पड़ोसी ढूंढो। टू दिख रहा है, हाँ टू दिख रहा है, और ग्रो, ये क्या हो गया आपका इन्फिनेटिव क्या हो गया, क्लियर हो गया। अब आपको एक फ्रेज, ये वाला ही टाइप का भी क्वेश्चन मैंने आपको लाइव सेशन के टाइम पे कराया था कि ये वाला टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखो जो जो चीजें मैंने बताई थी वो सारी चीजें यहाँ पे आपको क्या देखने मिल रही है, ऐसा नहीं है कि मैंने हवा में बात की थी, मैंने सारी चीजें जो ब्रीथ प्रूफ है मैंने यहाँ पे आपके लिए क्या लेकर आया हूँ, ठीक है। तो क्या बोला गया है कि make a meaningful sentence using the following phrase to look into. अब यहाँ पे क्या बोला है, फ्रेज दिया हुआ है and I am suppose to make a suitable sentence. तो यहाँ पे my father was about to look into the matter, ये भी मैं लिख सकता हूँ, या फिर I was about to look forward into my studies, मैं ये भी लिख सकता हूँ। और इस तरह से मैं अपना जो सेंटेंस है वो क्या मैं फ्रेम क्या कर सकता हूँ। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमने ये और उसके ऊपर वाले क्वेश्चन जो है सॉल्व कर लिए। Now what I am going to do is कि अब मुझे क्या करना है, मुझे क्या क्वेश्चन क्या सॉल्व करना है, ठीक है। अब क्या बोला है, रीराइट इनटू इनडायरेक्ट नरेशन। क्या दिया हुआ है, forgive me said the bearded man in a weak voice. अब क्या बोला गया, फॉरगिव मी, ये आपके क्या एक बियर्डेड मैन ने बहुत ही बोलते हैं ना वीक वॉइस में क्या बोला। अब इसको चलो सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, तो बहुत आसान तरीका है इसको सॉल्व करने का। हमें करना क्या है, हमें करना कुछ नहीं है दोस्तों, बस हम जो है हम क्या करेंगे, हम अब बहुत इजी तरीके से करेंगे। सबसे पहली चीज क्या दिया है, forgive me said the bearded man in a weak voice. तो इसी को हम लोग क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा, अब दोस्तों मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ जगह यहाँ पे, ठीक है, इसको यहाँ पे लिख रहा हूँ। हाँ, क्या लिखा हुआ है, हम क्या लिखेंगे, दी bearded man, अब क्या सेड का सेड ही रहेगा, said in a weak voice to forgive me का क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा। क्लियर हो गया। और यहाँ पे हमारा जो आंसर है वो यहाँ पे क्या आ गया। I hope so इतनी चीज आपको क्या क्लियर हो गई होंगी और इतना चीज आपको क्या समझ रहा होगा। अब चलो अब बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या हमारा, अब अगला क्वेश्चन जो हमें यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों वो क्या दिया हुआ है, कर्सर कहाँ चल रहा है, हाँ यहाँ पे आ गया कर्सर, क्या दिया है चलो ठीक है। अब सबसे पहली चीज क्या हुआ है, rewrite the sentence beginning with the French army. अब यहाँ पे हमें एक सेंटेंस दिया गया है and we are suppose to rewrite the sentence with the beginning the French army. हमें क्या करना है, क्वेश्चन रीड कर ले, John led the French army to several victories during this war. अब यहाँ पे देखो सीधी सीधी बात है, ये चेंज the voice वाला क्वेश्चन है। अब इसको आपको चेंज the voice वाले ही करना है। तो मैंने क्या बताया था, जब कभी टू विथ आया तो इसको क्या करेंगे, इग्नोर कर देंगे, इसको इग्नोर मार दो। अब लास्ट क्या the French army, तो the French army को हम लोग पहले लिख देंगे, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ the French army. अब लेड है तो लेड से हमें समझ में आता है ये क्या पास्ट टेंस में, तो हम लोग क्या यूज करेंगे आर्मी के लिए, वॉज यूज करेंगे, ठीक है, वॉज लेड। फिर क्या बोलेंगे, बाय बोलेंगे, बचा कौन, जॉन, और जिसको इग्नोर किया था वो लिख लो टू ड्यूरिंग इस वॉर। क्लियर हो गया। तो इस तरह से सेंटेंस हमें क्या फॉर्म क्या करना रहता है, ठीक है। अब दूसरा क्या बोला है, frame sentences using the homograph to show the differences in the meaning. अब ट्रेन बोला गया, अब ट्रेन दो तरीके से होती है, जब हम खुद को क्या हमारी बॉडी ट्रेन करते हैं या फिर खुद को किसी पर्टिकुलर चीज के लिए ट्रेन करते हैं उसको, और हमारी गाड़ी को ट्रेन करते हैं। तो मैं बोलूंगा my train was 5 minutes late, मैं सीधा सीधा ये लिख सकता हूँ। और दूसरा सेंटेंस में क्या बना सकता हूँ, I was about to train my mind for this particular task. खत्म हो गया, इजी है। फिर क्या बोला है आपका, do as directed any one बोला है, ठीक है। क्या बोला, pick out the modal auxiliary and state its function. क्या बोला गया है कि government must make child friendly policies. अब यहाँ पे सबसे पहली चीज what we will do is we will identify the modal auxiliary, और हमारा मॉडल ऑक्सिलरी क्या मस्ट है। अब इसके फंक्शन की अगर मैं बात करूँ तो क्या बोला गया है कि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करके बताता हूँ कि गवर्नमेंट को क्या चाइल्ड फ्रेंडली पॉलिसीज क्या बनानी चाहिए। अब ये क्या इंडिकेट कर रही है आपका, कहीं ना कहीं एक तरीके से क्या कंपल्शन, मस्ट क्या करता है, कंपल्शन इंडिकेट करता है, सही बात है कि कंपल्शन दे रहा है कि गवर्नमेंट को क्या इस तरह की चाइल्ड फ्रेंडली पॉलिसीज क्या बनानी क्या चाहिए। क्लियर है। अब नेक्स्ट हमें क्या बोला गया, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
Rewrite the sentence as simple sentence using a present participle. She had read a book of mine and had written to me about it. अब इसे हमें क्या करना है, इसे हमें बेसिकली सिंपल आपके सेंटेंस में क्या सिंपल सेंटेंस दिया हुआ है, rewrite the sentence as simple sentence. हमें सिंपल सेंटेंस में क्या इसको कन्वर्ट करना है, क्या यूज करके, प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या यूज करके हमें क्या करना है। अब इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, बहुत इजी तरीका है। हम लोग इसको आपको जो है हम लोग का आंसर क्या आएगा, शी क्या आएगा, शी। अब यहाँ पे क्या है, she had read a book of mine and had written to me about it. तो यहाँ पे अब हमारा आंसर जो है, हमारा आंसर क्या आएगा, तो सीधी सीधी बात है, तो हम देखो सिंपल सेंटेंस में अगर सीधी बात करूं तो हमेशा एक ही क्लॉज आता है और यहाँ पे हमेशा एक सब्जेक्ट और एक प्रेडिकेट ही क्या आता है। तो यहाँ पे हम लोग इसको इस तरह से लिख सकते हैं, क्या, she read my book and wrote to me about it. खत्म हो गया। तो इस तरह से हमने क्या किया, हमारा ये वाला जो टॉपिक था ये वाला भी हमारे सेट जो हमने कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट, अब यहाँ पे देखो क्या बोला है, filling the blanks using the appropriate homophone. सीधी सीधी बात है, is that box made of tin और स्टील और स्टील। तो यहाँ पे हम लोग ये वाला स्टील डालेंगे क्या, नहीं, ये वाला स्टील रॉन्ग हो जाएगा। ये हमारा आंसर क्या होगा, राइट, ये वाला स्टील होगा, सही बात है, क्योंकि ये मिनरल की बात की है। Identify the type of sentence, what a challenge it is. तो सीधी सीधी बात है, उल्टा आ रहा है तो क्या हमारा एक्सक्लेमेटरी आंसर है, क्या है हमारा एक्सक्लेमेटरी क्या सेंटेंस क्या होगा। फिर क्या बोला है, spot the error and rewrite the correct sentence. क्या बोला है, $20 a week don't go far. अब देखो इसमें सीधी सीधी बात है, मैंने सिंगल और कपल वाला रूल समझाया था आपको। हाँ, अभी $20 जो है ये आपका कपल नहीं है, सिंगल है भाई, ये एक ही $20 है, समझ में आ गया। तो यहाँ पे डोंट नहीं आना चाहिए, क्या पे आना चाहिए, डजंट आना चाहिए, क्योंकि एक दोस्त अगर सिंगल है तो दूसरे को तो रहना पड़ेगा कि नहीं रहना पड़ेगा, रहना पड़ेगा ना भाई। तो क्या बोला, write two present participle in which the last letter is double. बहुत ईजी है, मैंने ऑलरेडी बताया, दो याद करके रख लो। क्या है, simple present swimming and hopping. Clear हो गया। अब यहाँ पे हमें क्या बताया, अब यहाँ पे हमें बोला कि find out two hidden words of minimum 4 letters. बहुत इजी है, देखो लॉस आ गया, फिर क्या देखा, कूल दिया, देखो हो गया। इतना इजी इजी आया भाई कि मतलब आप लोग तो आराम से क्या लिख लोगे, लिख क्या पूरा उड़ा उड़ा के आ जाओगे, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम क्या बोलेंगे, अब दूसरी चीज हम लोग बात कर लेते हैं। फिर हमें क्या बोला गया कि आपका दूसरा है rewrite into the indirect narration, ठीक है। He asked me is the world so poor that it can not give me a toy and a book. तो सीधा सीधा आंसर क्या है, he asked me whether, he asked me whether ठीक है। अब इसका क्या हो गया, वेदर हो गया, the world was so poor, was so poor that it, अब can not का क्या हो जाएगा, could not हो जाएगा, that it could not give me a toy and a book, ठीक है। ये हमारा क्या आंसर हो गया। क्या बोला है, rewrite the sentence using not only but also, ये मैंने ऑलरेडी समझा आपको। तो मैंने क्या बताया था, the state parties are responsible for identifying and nominating new sites. तो अब यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा, देखो एंड दिख रहा है, ये एंड किससे रिप्लेस हो जाएगा, बट ऑल्सो से रिप्लेस हो जाएगा, सही बात है, ठीक है। अब यहाँ पे हाँ, तो हमारा अब क्या है, पहला वाला वर्ड है, ठीक है, आइडेंटिफाइंग। अब आइडेंटिफाइंग के लिए पहले हम लोग क्या लगा देंगे, आपका क्या लगा देंगे हम लोग, not only the state parties are responsible not only for identifying and but also nominating new sites, ठीक है। ये हमारा क्या आ जाएगा आंसर, तो ये हमारा हो गया। फिर क्या बोला गया कि rewrite the sentence in simple future tense. अब ये सेंटेंस को हमें क्या करना है, सिंपल फ्यूचर टेंस में हमें क्या लिखना है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो अब हमें क्या इसलिए इजी इजी क्या फटक से करना है, तो सिंपल फ्यूचर टेंस में करना है, तो यहाँ पे क्या विल आएगा, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, अब I had है, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो मैं यहाँ पे I had sorry had है, तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ इजिली अगर मैं सीधी सीधी बात करूँ तो इसको मैं विल भी लिख सकता हूँ, या फिर मैं इसको लिख सकता हूँ I will never think of going there. Clear हो गया, तो ये हो गया। अब क्या बोला है, make two sentence by using the given word as a noun and as a verb. अब ये तो भैया आप पे डिपेंड करता है, ये आपको सॉल्व करके क्या मुझे क्या देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा क्या आता है, अब नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट अब हमें क्या दिया हुआ है, हमें ये दिया हुआ है कि भैया आपको क्या करना है, आपको सेंटेंस जो है वो complex, rewrite the sentence as complex sentence using the subordinator, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन हमें ये दिया हुआ है भाई कि आपका फ्लेमिंग्स वे, क्या Fleming's way novel is based on real events. तो अब इसके लिए हम लोग क्या आपका क्या यूज करना है, हमें कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है, तो सबऑर्डिनेटर हम लोग कैसे यूज करेंगे, तो हम लोग कैसे लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं इसको फ्लेमिंगवेज नॉवल, ये ऑलरेडी मैंने वीडियो में सिखाया है, ठीक है, तो आप चेक कर सकते हो, is based on events that are real. Clear हो गया? तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं। <coughs> अब यहाँ पे अगर बात करूं, make a meaningful sentence using the following phrase. अब क्या बोला है, टू रन अवे, एक ऑलरेडी मैंने सॉल्व करके ये वाला आप सॉल्व करके आप मुझे बता दोगे। फिर अब ये वाला देखते हैं, punctuate the following, turning to me he asked what is the reverse of what can I give. तो इसको हम लोग क्या करेंगे, देखो यहाँ पे वापस से ये इनडायरेक्ट वाली सीन आ गई है, तो सीधा सीधा ही अब टर्निंग में लिख देता हूँ, turning to me he asked, ठीक, कॉमा डाल देंगे, डबल अपॉस्ट्रोफी डाल देंगे। अब what is the reverse of what can I give, और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क और डबल इंवर्टेड कॉमा। क्लियर हो गया? इस तरह से आपको क्या सॉल्व करना रहेगा। अब यहाँ पे क्या बोला है, identify the verb and state its tense. अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो अब हमें क्या बोला गया है, यहाँ पे हमें बोला गया कि हमें वर्ब आइडेंटिफाई करना है और साथ ही साथ हमें जो उसका टेंस है वो भी क्या हमें यहाँ पे क्या बताना है। तो सीधा सीधा क्या दिया हुआ, I didn't, क्या, I didn't have much to say, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो हमारा जो वर्ब होता है, वर्ब सीधी सीधी बात अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमारा वर्ब क्या आ जाता है, तो वर्ब है हमारा जो हैव आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इसके टेंस की अगर मैं बात करूँ, ठीक है, तो इसका जो टेंस होता है वो क्या हो जाता है आपका, सीधा सीधा अगर मैं बात करूँ तो आपका सिंपल पास्ट टेंस क्या, सॉरी सिंपल पास्ट टेंस क्या हो जाता है। क्लियर हो गया? तो हमारा ये भी आंसर हो गया। अब वर्ड चेन ऑफ नाउन ये ऑलरेडी मैंने आपको सिखाया, ये आप मुझे करके बताओगे, और अल्फाबेटिकल ऑर्डर ये भी इजी है, तो ये आप खुद से क्या कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो रीराइट इनटू इनडायरेक्ट नरेशन। अब इनडायरेक्ट नरेशन में आपको कन्वर्ट करने बोला है, तो इसका सीधा सीधा बात करूँ तो क्या आ जाएगा, he asked me what was my fault, हम लोग ये लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर what my fault was, हम लोग ये भी चीज क्या लिख सकते हैं। अब rewrite the sentence using no sooner than. अब देखो इजी है, एज सुन एज को हम लोग किससे रिप्लेस करते हैं, नो सुनर से रिप्लेस कर देते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नो सुनर लिख दिया। अब इसके बाद क्या बोला गया, नो सुनर से रिप्लेस कर दिया। अब देखेंगे हम लोग ये केम है, तो केम किसमें, पास्ट के फॉर्म में, तो हम लोग क्या लिखेंगे, did he, केम का क्या जाएगा come, no sooner did he come than, comma के बाद लेके आएगा then, और फिर ये सारी चीजें यहाँ पे हम लोग क्या एज it is का कॉपी कर देंगे, ये हमारा काम क्या हो जाएगा। क्लियर है? तो ये वाला भी पार्ट हमने कर लिया। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ऑलमोस्ट हमने सारी चीजें कर ली। अब आपको यहाँ पे अगर हम बात करें तो अब ये change the following sentence in the positive as well as comparative degree, ये ऑलरेडी मैंने वीडियोस में सिखाया हुआ है, तो सेम है आपका। देखो वन ऑफ the ये कि आपका सुपरलेटिव क्या फॉर्म है दोस्तों, तो ये आपको क्या कर लेना, और यहाँ पे ये वाली पार्ट भी आपको क्या करनी है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे ऑलमोस्ट मैंने सारी जो चीजें, सारी की सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पे क्या करा के दे दी। जो क्वेश्चन बैंक का जो सेक्शन 1 था वो मैंने इजीली आपको क्या सब के सब क्या करवा के यहाँ पे क्या दे दी है।
I hope so इतनी चीजें आपको क्या क्लियर हो गई होंगे और इसमें आपको कुछ भी डाउट नहीं होगा। अब यहाँ पे चलो लास्ट वाला टाइप में करवा देता हूँ, ठीक है। तो कि क्या बोला गया कि identify the clause and state the type of the clause. तो सीधी सीधी बात, अगर यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो हमारा जो क्लॉज हो that control is method, क्या that control is muscles, ये हमारा क्या हो जाता है, क्लॉज हो जाता है। और ये आपका क्या सबऑर्डिनेट एडजेक्टिव क्लॉज है, क्या है सबऑर्डिनेट एडजेक्टिव क्लॉज, क्या ये हमारा क्या आंसर क्या बन जाता है। चलो ये वाला भी मैंने करा दिया। अब ये वाला पार्ट तो आप खुद से ही कर सकते हो भाई, ठीक है, मैंने ऑलरेडी समझा। और यहाँ पे एक चीज आइडेंटिफाई की होगी, देखो क्लॉजेस को लेकर आपके मन में डर बहुत ज्यादा रहता है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे वीडियो में तो जितनी भी चीजें मैंने कराई, हमेशा जो क्लॉज है वो आपके ऑप्शन में पूछा जा रहा है। कहाँ पे पूछा जा रहा है, आपके ऑप्शन में पूछा जा रहा है कि आपको एक ऐसी चीज होती है जो आपको इजिली आ जाए और एक आपको थोड़ा ये वाला चीज होता है जहां पे आपको क्लॉज दिया जाता है। तो हमेशा आपके ऑप्शन में क्या पूछा जाता है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। <coughs> अगर आपको क्लॉज नहीं भी समझ आया तो भी दिक्कत नहीं लेनी। I hope so चीजें यहाँ पे क्लियर हो गई होंगी, कुछ भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो चलो दोस्तों मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए घर पे रहो सुरक्षित, अपना ध्यान जरूर रखना दोस्तों। अगर और ऐसी वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना और इस वीडियो को शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर करना दोस्तों। चलो बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।